Hello everyone, welcome back in my channel Tasty Kitchen. आज हम बनाएंगे नए तरीके से रुई जैसे सॉफ्ट दही बड़े। ये इतने सॉफ्ट दही बड़े बने हैं कि इन्हें बच्चे बूढ़े हर कोई खा सकते हैं। आज मैं आपको वो सभी टिप्स एंड ट्रिक्स बताऊंगी जिनसे आपके दही बड़े भी बहुत ही सॉफ्ट, स्पंजी और टेस्टी बनेंगे। इसे आप किसी भी ओकेजन पे या ऐसे भी बना के खा सकते हैं। इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। दही वड़े बनाने के लिए मैंने यहाँ दो तरह की दाल ली है, एक Moong Dal है, दूसरी Urad Dal है। ये देखिए, मैंने हाफ कटोरी Urad Dal ली थी, ये फूल के डबल हो गई हैं। और ये हाफ कटोरी Moong Dal है, पहले से काफ़ी फूल गई है। इन दोनों दालों को मैंने अच्छे से वॉश करके तीन से चार बार इन्हें भिगो के रख दिया था ओवरनाइट के लिए। अगर आप इन दालों को दिन में भिगो रहे हैं तो पाँच से छः घंटे तक भिगो के रखें, और अगर आपको जल्दी बनाना हो तो गर्म पानी में दो से तीन घंटे के लिए भिगो के रख दें। अब इन दोनों दालों को हम मिक्सी के जार में डाल देते हैं और अच्छा स्मूथ सा पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, हमने दोनों दालों को अच्छे से ब्लेंड करके उसका स्मूथ सा पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। अगर आपको ब्लेंड करते समय ये थिक लग रहा हो तो आप इसमें दो से तीन चम्मच पानी डाल दें। मैंने यहाँ तीन चम्मच पानी का यूज़ किया है। ध्यान रहे, दाल में ज़्यादा पानी बिल्कुल भी ना डालें, उससे दाल पतली हो जाएगी तो फ्राई करते समय वड़े तेल पी लेंगे। और अगर दाल थिक रहेगी तो उससे दही बड़े टाइट बनेंगे। दही बड़े को और भी फ्लेवरफुल और स्पाइसी बनाने के लिए हम इसमें ऐड करेंगे एक इंच अदरक बारीक कटा हुआ, दो से तीन हरी मिर्च बारीक कटी हुई। अब इसमें हम डालेंगे नमक। नमक आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब हम इन सभी को मिलाते हुए अच्छे से फेंटेंगे एक ही डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में बिल्कुल नहीं फेंटना है। जिस डायरेक्शन में आप फेंट रहे हैं लगातार आप उसी में ही फेंटें, क्योंकि अगर हम अपोजिट डायरेक्शन में फेंटेंगे तो जो हवा हमने इसमें भरी है वो सारी निकल जाएगी, उनसे दही बड़े हमारे अच्छे फूलेंगे नहीं। तो इसलिए दाल को लगातार एक ही डायरेक्शन में फेंटें। जब तक दाल फ्लफ़ी क्रीमी सी ना हो जाए तब तक हमें इसे ऐसे ही फेंटना है। आप देख सकते हैं दाल काफ़ी फ्लफ़ी सी पहले से डबल हो गई है और इसका कलर भी चेंज हो गया है, बिल्कुल क्रीम जैसी हो गई है। बिल्कुल इसी तरह से फेंटना है। मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। ये देखिए, दाल पानी पे तैर रही है, हल्की हो गई है ये। इसी तरह का हमें चाहिए कि जब हम पानी में डालें इस तरह से वो तैरने लगे। अब हम सभी बड़ों को फ्राई करेंगे। फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ रिफाइंड ऑयल लिया है। हम इसमें थोड़ी सी दाल डाल के चेक कर लेते हैं कि तेल अच्छा गर्म हुआ है या नहीं। ये देखिए, तेल अच्छा गर्म हो गया है। इसे हटा देते हैं। अब हम सभी बड़ों को डालेंगे। फ्राई करते समय ध्यान रखें, फ्लेम को मीडियम ही रखें, क्योंकि अगर हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो बाहर से तो गोल्डन हो जाएंगे लेकिन अंदर से ये कच्चे ही रह जाएंगे। और अगर लो फ्लेम पे फ्राई करेंगे तो वड़े तेल पी लेंगे। तो फ्लेम को मीडियम में रखें, उसमें वड़े परफेक्ट बनेंगे। मैंने कई बार दही वड़े बनाए हैं, ये चीज़ बहुत अच्छे से नोटिस की है कि जब दही वड़े अंदर से कच्चे रहेंगे तो बहुत टाइट बनेंगे। तो आपको मीडियम फ्लेम पर ही फ्राई करना है जब तक ये गोल्डन ना हो जाएं। आप देख सकते हैं ये वड़े काफ़ी फूल गए हैं पहले से। अब इन्हें हम पलट देते हैं जिससे दूसरी साइड से भी अच्छे से पक जाएं।
अब इन्हें हम ऐसे ही चलाते रहेंगे, दोनों साइड से पलटते रहें, जिससे ये अच्छे से पक जाएँ। गोल्डन ब्राउन होने तक मीडियम फ्लेम पर हमें ऐसे ही पकाना है। वड़ों को पकाने में थोड़ा टाइम तो लगता ही है, आप देख सकते हैं इनका कलर चेंज हो गया है पहले से। ये देखिए, वड़े अच्छे गोल्डन ब्राउन हो गए हैं। अगर आपने भी बिल्कुल मेरी तरह दाल को एक ही डायरेक्शन में अच्छे से फेंटा है तो आपके वड़े भी सॉफ्ट बनेंगे और बहुत ही परफेक्ट बनेंगे। अब हम सभी वड़ों को निकाल लेते हैं, फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे। वड़ों को हम टिश्यू पेपर पर रख देते हैं, जिससे इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। जब ये ठंडे हो जाएँगे तब इन्हें हम पानी में डालेंगे। वड़े ठंडे हो गए हैं, अब इन्हें हम पानी में डालेंगे। ये मैंने हल्का गुनगुना पानी लिया है, इसमें वन फोर टेबल स्पून हींग डाली है, हाफ़ टेबल स्पून नमक डालेंगे। अब इसमें हम सभी वड़ों को डाल देते हैं। हमने सभी वड़ों को डाल दिया है पानी में। अब हम इसे हाथों से इस तरह से डिप कर देंगे और ढक के रख देते हैं दस मिनट के लिए, जिससे कि अच्छे से फूल भी जाए और इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो भी निकल जाए। दस मिनट बाद आप देख सकते हैं ये अच्छे फूल गए हैं, इनका कलर भी चेंज हो गया है पहले से। अब इसका हम पानी चेंज कर देंगे, जिससे इसका जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो निकल जाए। मैंने ये नॉर्मल Water लिया है। अब इसके अंदर हम आधी छोटी चम्मच नमक डालेंगे। मिक्स कर देते हैं इसे। हमने नमक को अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब वड़ों को इस तरह से हल्के हाथों से दबाते हुए इसका पानी निकालेंगे और दूसरे पानी में रख देंगे। इसी तरह से हम सभी को निकाल कर रखते जाएँगे। ध्यान रहे वड़ों को बहुत ज़्यादा ना दबाएँ, ज़्यादा दबाने से ये फट जाएँगे। बस इसी तरह हल्के हाथों से ही दबाएँ। हमने सभी वड़े निकाल के रख दिए हैं। अब इस तरह से डुबा देते हैं इन्हें। अब इसके ऊपर हम प्लेट या कोई ढक्कन रख देंगे और एक बाउल में पानी भर के इस तरह से रख देते हैं। इस तरह से वेट रखने की वजह से सभी वड़े अच्छे से डूबे रहेंगे। मैं ये इसलिए रख रही हूँ जिससे कि अच्छे से फूल सकें। अब इन्हें हम ढक के रख देते हैं तीन से चार घंटे के लिए, जिससे कि अच्छे फूल जाएँ, तब इन्हें हम सर्व करेंगे। चार घंटे हो गए हैं, आप देख सकते हैं वड़ों का कलर भी चेंज हो गया है, अच्छे फूल गए हैं। अब इन्हें हम सर्व करेंगे। इस तरह से वड़ों को दबा के पानी निकालेंगे और प्लेट में रखते जाएँगे। वड़ों के ऊपर हम डालेंगे बॉइल्ड किए हुए आलू। इन्हें मैंने पहले से ही कट करके रखा है। अब वड़ों के ऊपर हम डालेंगे दही। ये मीठी दही है, इसमें चीनी मैंने पहले से ही ऐड कर रखी है। बिना चीनी के दही वड़ों में वो मज़ा बिल्कुल नहीं आएगा, तो आप दही में चीनी ज़रूर ऐड करें। ध्यान रहे, जब आप दही में चीनी ऐड कर रहे हो तो उसे तुरंत मिक्स ना करें, थोड़ी देर के लिए रख दें, उसके बाद मिक्स करें।
क्योंकि अगर हम तुरंत मिक्स कर देंगे तो दही में पानी पानी सा हो जाएगा। और दही को एक बार पहले अच्छे से छान लें, जिससे कि वो स्मूथ सी हो जाए। और अब हम दही के ऊपर डालेंगे हरी चटनी। अब हम डालेंगे खट्टी मीठी इमली की चटनी। इमली की चटनी कैसे बनाते हैं, इसकी रेसिपी मैंने पहले ही अपलोड कर रखी है और इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी। अब इसके ऊपर हम डालेंगे अनारदाने। आप चाहें तो इसमें सेव भुजिया भी डाल सकते हैं। अब इसके ऊपर हम डालेंगे दही बल्ले मसाला। हमारा दही वड़ा बनके तैयार है। देखिए, लग रहे हैं ना बिल्कुल बाज़ार जैसे। जितना ये दिखने में अच्छे लग रहे हैं, उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में टेस्टी हैं। ये दही वड़े इतने सॉफ्ट बने हैं कि बच्चे बूढ़े इन्हें हर कोई खा सकता है। आप इसे होली, दिवाली या किसी भी ओकेजन पे या ऐसे भी बनाकर खा सकते हैं। ये बहुत ही बढ़िया बन के तैयार हुए हैं। इन्हें बनाना भी बहुत आसान है। दही वड़े को बनाते समय आपको कुछ चीज़ों का ध्यान रखना होगा कि जब आप दाल को पीसे तो हल्का दरदरा ही रखें, उसे बिल्कुल स्मूथ ना पीसें। पीसते समय अगर आपको लग रहा हो कि दाल थिक है तो आप इसमें दो तीन चम्मच पानी डाल दें, इससे ज़्यादा बिल्कुल ना डालें, क्योंकि अगर आप ज़्यादा पानी डालेंगे तो फ्राई करते समय वड़े तेल पी लेंगे। जब भी आप दही वड़े बनाएं तो उसमें मिर्च और अदरक ज़रूर डालें, इससे दही वड़े बहुत ही टेस्टी बनते हैं। दाल को आप लगातार एक ही डायरेक्शन में फेंटें, जब तक ये अच्छी फ्लफ़ी क्रीमी सी ना हो जाए तब तक इसे फेंटना है। इससे वड़े सॉफ्ट और परफेक्ट बनेंगे। दाल को इस तरह से पानी पर डाल के चेक कर लें, तैर रही है यानी परफेक्ट है। वड़े को फ्राई करते समय आप चेक कर लें, ऑयल मीडियम गर्म होना चाहिए। वड़े फ्राई करते समय फ्लेम मीडियम ही रखें, क्योंकि अगर हम हाई फ्लेम पे पकाएंगे इन्हें तो अंदर से कच्चे रह जाएंगे, बाहर से पक जाएंगे, और अगर लो फ्लेम पे पकाएंगे तो ये तेल पी लेंगे। जब आप इन सभी बातों को ध्यान में रख के दही वड़े बनाएंगे तो आपके दही वड़े भी बहुत ही सॉफ्ट, स्पंजी और टेस्टी बनेंगे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और मुझे कमेंट करके बताएं आपको ये रेसिपी कैसे लगी। मेरी वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को SCRIBE करें ताकि आपको हमारे हर न्यू रेसिपी की नोटिफिकेशन मिलती रहे। साथ ही मुझे कमेंट करके ये भी बताएं कि मैं आपके लिए अगली कौन सी न्यू रेसिपी लेकर आऊँ।